नमस्कार, एसएससी अड्डा पर आपका स्वागत है। मैं सुधीर कुमार त्रिपाठी आपको बायोलॉजी या जीव विज्ञान पढ़ाऊंगा। जीव विज्ञान एक ऐसा सब्जेक्ट है बायोलॉजी, जो लगभग जितने भी एग्जाम होते हैं, चाहे वो छोटे एग्जाम हो चाहे वो बड़े एग्जाम हो, लगभग सभी एग्जाम में बायोलॉजी से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं। तो इसीलिए ध्यान रखिएगा, आप लोगों को बायोलॉजी में क्या क्या पढ़ना है, कैसे कैसे समझना है और इसके स्टेप्स क्या होते हैं, इन सभी पहलुओं पर हम आपसे डिस्कस करेंगे। तो अगर आपको बायोलॉजी समझ में नहीं आती है तो स्टूडेंट्स में कोई कमी नहीं है, केवल और केवल कमी अगर है तो वो स्टूडेंट्स में ना होकर के टीचर में होती है। यानी अगर आपको साइंस सब्जेक्ट इंटरेस्टिंग नहीं लगता तो समझ जाइएगा स्टूडेंट में कमी नहीं है, कमी है तो टीचर में है। इसीलिए मैं इस पूरे सब्जेक्ट को आपको इंटरेस्टिंग बनाने की कोशिश करूंगा और इस पूरे सब्जेक्ट में आपको ह्यूमन फिजियोलॉजी से इंट्रोड्यूस करूंगा और आपको शरीर के सभी ऑर्गन्स के बारे में पूरी तरीके से समझाऊंगा। इसके अलावा प्लांट्स के अंदर जो प्लांट फिजियोलॉजी और एनाटॉमी होती है उसको भी हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। इसके अलावा इवोल्यूशन से रिलेटेड जो चैप्टर होगा और भी बहुत सारे चैप्टर होते हैं वो हम डिस्कस करेंगे। आज थोड़ा पहली क्लास है इसीलिए मैं आप लोगों के सामने ये सब बातें कर रहा हूं। नेक्स्ट टाइम से हम सिर्फ टॉपिक पर बात करेंगे। तो बायोलॉजी में सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर जहां से लगभग क्वेश्चंस बनते ही बनते हैं, उस टॉपिक को हम स्टार्ट कर रहे हैं। उस टॉपिक का नाम है Digestive System या पाचन तंत्र। अब आपके दिमाग में ख्याल आएगा, आखिरकार Digestive System ही क्यों पढ़ाया आपने पहली क्लास में? आप हमें रेस्पिरेशन भी पढ़ा सकते थे, आप हमें एक्सक्रीशन या उत्सर्जन भी पढ़ा सकते थे। तो मेरे कहने का सिर्फ इतना मतलब है कि पहले जब आप खाना खाइए, खाना खाने के बाद आपको एनर्जी मिलती है और फिर उसके बाद ही आप अपना सारा काम कर लेते हैं। तो आइए सबसे पहले आपको बताते हैं कि किसी भी लिविंग बीइंग्स के लिए, यानी जिनमें भी जीवन है, उन सब को जो जरूरत होती है वो होती है एनर्जी की, यानी ऊर्जा की जरूरत होती है। तो अगर आपको ऊर्जा लेनी है तो आपको खाना खाना पड़ेगा और फिर उसके बाद जब आप खाने को पचाते हैं यानी डाइजेस्ट करते हैं तो आपको वहां पर कुछ वेस्ट मटेरियल बनता है। उस वेस्ट मटेरियल को आप अपने शरीर से बाहर निकाल देते हैं और फिर उसके बाद आप उस खाने को जलाते हैं यानी बर्न करते हैं। और आपको शायद मालूम हो, अगर आप साइंस के स्टूडेंट हैं या नहीं भी हैं तो भी आपको ये पता होगा कि कोई भी चीज किसकी प्रेजेंस में जलती है। तो आइए समझते हैं किसकी प्रेजेंस में जलती है, हम खाना क्यों खाते हैं और आखिरकार उसका उद्देश्य क्या होता है। तो सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि आप जरा कल्पना करिए, देखिए थोड़ा सा इंटरेस्ट पैदा करते हैं इस पूरे टॉपिक में, ध्यान से समझिएगा। मान लीजिए आपके हाथ में एक रसगुल्ला है। रसगुल्ला मतलब आप समझ रहे होंगे, कई जगह गुलाब जामुन भी कहा जाता है, स्पंज वाला रसगुल्ला होता है। अब आप सोचिए, या तो फिर आप मोमोज का नाम ले लीजिए। तो जब आप इन सब चीजों के बारे में सोचते हैं तो आपको कैसा ख्याल आता है? आंख से अगर ना भी देखें, अगर आपके सामने कोई बोल रहा हो तो आपके दिमाग में ख्याल आएगा, वाओ टेस्टी होगा, रसगुल्ला काफी टेस्टी होगा, और डेफिनेटली आपके मुंह में पानी भी आएगा, जो सलाइवा के नाम से जाना जाता है। अब उस रसगुल्ले को आप जब खाते हैं तो खाने के बाद आपके मुंह में टेस्ट आता है। टेस्ट के बाद वो रसगुल्ला आपके पेट में चला जाता है, यानी जिसे हम स्टमक या अमाशय के नाम से जानते हैं। और आप लोगों को मालूम होना चाहिए, जैसे ही ये अमाशय में जाता है उसके टुकड़े टुकड़े कर दिए जाते हैं, यानी इतने टुकड़े कि जिस रसगुल्ले को आपने इतनी मोहब्बत से देखा था, अगर वो आपके पेट में आप उस रसगुल्ले को देख लें तो शायद आपकी आंखों में आंसू आ जाएंगे। और आप जरा कल्पना करिए, जिस रसगुल्ले को आपने खाया था, जब वो रसगुल्ला पच पचने के बाद या डाइजेशन के बाद वो बाहर आएगा, यानी जब आप बाथरूम के द्वारा उस वेस्ट मटेरियल को बाहर निकालेंगे, तो जिस रसगुल्ले को आपने खाया था और कहा था क्या खुशबू है, डाइजेशन के बाद आप क्या कहेंगे, क्या बदबू है। तो आपको मैं एक साधारण भाषा में समझाना चाहता हूं कि ये जो आपका प्रोसेस है, यही तो प्रोसेस है डाइजेशन, खुशबू से लेके बदबू तक का सफर। और हम इसको तय करेंगे, आप हमारे साथ होंगे, हम आपके साथ होंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं जहां से खाने में खुशबू आती है और अंत वहां करेंगे जहां खाने में बदबू आती है। तो बीच में उस खाने के साथ या फूड के साथ ऐसा क्या-क्या होता है, इन सभी पहलुओं पर, इन सभी चीजों पर हम आपसे डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले आपको ये बताना चाहेंगे कि आखिरकार हम खाना क्यों खाते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं।
देखिए, सबसे पहली चीज, हम खाना क्यों खाते हैं, तो जरा ध्यान से देखिए। मान लीजिए ये फूड है, हमने इसको खाया, खाने के बाद हमने इसका डाइजेशन किया। डाइजेशन के बाद हमारे पास कुछ वेस्ट मटेरियल बनता है और हम उस वेस्ट मटेरियल को कह सकते हैं क्या, यूरिया कह सकते हैं, यूरिन कह सकते हैं, कंपोनेंट्स होता है। और सुनिए, फूड को जब हम डाइजेस्ट करते हैं तो हमारे पास बनता क्या है? हमारे पास बनता है ग्लूकोज। और याद रखिएगा, यही वो ग्लूकोज है जो हमें एनर्जी देता है, इसीलिए हम खाते हैं। और ध्यान रखिएगा, अगर हमें ग्लूकोज नहीं मिलेगा तो आप ये भी याद रखिएगा कि ग्लूकोज के बिना एनर्जी संभव नहीं है। भले बाद में आप फैट या प्रोटीन से एनर्जी लीजिए, लेकिन हमारे एनर्जी का मेन कंपोनेंट क्या है, तो हम उसको कहेंगे ग्लूकोज। अब देखिए, इस खाने को डाइजेशन होता है, डाइजेशन के बाद यूरिया मिक्स होता है ग्लूकोज में, और अब हम इसको अलग करेंगे। अलग करेंगे, इसके लिए हमारी बॉडी में एक चीज पाई जाती है, हम उसको कहते हैं क्या, किडनी। यानी इसको हम लोग किडनी के नाम से जानते हैं। अब आपको मालूम होना चाहिए, जैसे ही हम इस वेस्ट यूरिया को अलग कर देंगे, उसके बाद ये फ्रेश ग्लूकोज को हम ऑक्सीजन ऐड करेंगे और फिर इसके बाद जब जलाएंगे तो आपको क्या मिलेगी, एनर्जी। तो ध्यान रखिएगा, पहले खाइए, फिर पचाइए और फिर जो बचा है उसे निकाल दीजिए गंदगी, और फिर उसके बाद उसको जलाइए और जलाने के बाद एनर्जी लीजिए। तो हमारे कहने का मतलब सिर्फ सिंपल है कि पहले खाना जरूरी है, फिर निकालना जरूरी है और फिर उसके बाद जलाना जरूरी है, जिससे आपको क्या मिलेगी, एनर्जी मिलेगी। ध्यान रखिएगा। तो अब आपको ये पर्पस समझ में आया होगा। कुछ स्टूडेंट ये कहते हैं कि हमने कई बार क्लासों में पूछा है कि ये बताइए खाना क्यों खाते हैं, तो कई स्टूडेंट कहते हैं पेट भरने के लिए खाते हैं, भूख लगती है तो खाते हैं। नहीं, याद रखिएगा, आप अपने जीवन के लाइफ प्रोसेस को मेंटेन करने के लिए आप क्या खाते हैं, तो वो फूड खाते हैं, क्योंकि लाइफ प्रोसेस को मेंटेन करने के लिए आपको एनर्जी रिक्वायर्ड होती है और एनर्जी हमें फूड से मिलती है। ध्यान रखिएगा। चलिए, तो इस पूरी क्लास में मैं आपको क्या क्या बताऊंगा। डाइजेशन का इंट्रोडक्शन, यानी डाइजेशन क्या है ये मैंने आपको बताया। Digestive System अभी थोड़ी देर में डिस्कस करेंगे और फिर उसके बाद प्रोसेस बताएंगे आपको माउथ टू इंटेस्टाइन। आप जानते हो, यहां से कुछ आप डालते हो, यानी एक तरीके से ये पाइप है, यहां से कुछ डालिए और दूसरे हिस्से
से उसे निकाल दीजिए।
इसका मतलब यही हुआ कि यह जो प्रोसेस है वह एक पाइप के थ्रू काम होता है, यहां से कुछ और डाला जाता है और प्रोडक्ट मॉर्निंग में समझ में आता है। तो आइए आपको समझाते हैं। इसमें मैं आपको माउथ भी समझाऊंगा, स्टमक भी समझाऊंगा, ईसोफेगस भी बताऊंगा। इसके अलावा आंतों के बारे में जिसे इंटेस्टाइन कहा जाता है उस पर भी हम डिस्कस करेंगे। इसके बाद हम आपको इसी क्लास में स्मॉल इंटेस्टाइन बताएंगे, लार्ज इंटेस्टाइन समझाएंगे, एक ओवरव्यू देंगे। बाद में हम इसमें पाए जाने वाले एंजाइम्स बताएंगे और बाद में हम सबसे इंपॉर्टेंट चीज जिसके कारण आप अपने फूड को बढ़िया से डाइजेस्ट करते हैं। अच्छा, आपसे कभी भी कोई पूछे what is the digestion, तो आप क्या आंसर देंगे? तो मैं आपको बताता हूं, breaking of food is known as digestion. Breaking of food का मतलब समझते हो, यानी आपने ये चौड़ी चौड़ी जो रोटियां खाई हैं और छोटे छोटे जो दाल और चावल के टुकड़े खाए हैं, इनको इतना तोड़ दीजिए, इतना तोड़ दीजिए कि आप माइक्रोस्कोप से जो इसको नहीं देख पाएंगे, ये ध्यान रखिएगा। उसी प्रोसेस को हम कहते हैं क्या, डाइजेशन। तो आइए एक्सप्लेन करते हैं क्या क्या चीजों को। और सबसे पहले आपके डाइजेशन में जो मदद करता है, खाने को पीसने का काम, च्यूइंग करने का, चबाने का काम। इसीलिए तो लोग कहते हैं, हमारे बड़े बुजुर्ग भी कह के गए हैं कि आपको अगर डाइजेशन करना है तो दांतों को मजबूत करना है और सुबह और रात में एक बार जरूर ब्रश करके ही सोना और जगना है। इन सब चीजों पे ही हमें आप लोगों को डिस्कस करना चाहिए। तो देखिए ब्रश, अब देखो जब हम आपको दांत पढ़ाएंगे तो आपको बहुत चीजें समझ में आएगी। पहले क्या होता था, जब हमारे देश में विदेशी कंपनियां आती थी, कोलगेट वगैरह, तो ये क्या करती थी, ये कहती थी कि आप नमक से दांतों को मत रगड़िए। क्यों कहती थी? क्योंकि इन्हें अपना प्रोडक्ट बेचना था। तो इसीलिए ध्यान रखिएगा, बहुत सारी ऐसी कंपनीज होती हैं, बहुत सारे ऐसे टूथब्रश टूथपेस्ट होते हैं, तो एक बार ध्यान रखिएगा ये सारी चीजें जो होती थी वो बेचती थी। तो अब पहले क्या होता था, नमक को ये खराब मानते थे, लेकिन आजकल क्या पूछते हैं, क्या तुम्हारे टूथपेस्ट में नमक है? ओके ठीक, थोड़ा सा कुछ मुझे लग रहा था कुछ वॉइस प्रॉब्लम है, लेकिन मुझे लगता है कि ठीक है अभी फिलहाल तो ठीक है। अगर कुछ प्रॉब्लम होगी तो आप लोग प्लीज हमें बता दीजिएगा, मुझे लगता है सारी चीजें ओके हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं आप लोगों के सामने।
देखिए, सबसे पहला काम हम आपको बताते हैं। देखिए, सबसे पहले आप खाएंगे, उस प्रोसेस को ये ये सीक्वेंस जरूर याद रखिएगा, क्योंकि आपके एग्जाम में सीक्वेंस पूछा जाता है और सीक्वेंस ही आपके एग्जाम में पूछे और बताए भी जाते हैं। तो देखिएगा, आपको सबसे पहले इंजेशन पढ़ना है, उसके बाद आपको डाइजेशन पढ़ना है, उसके बाद आपको एब्जॉर्प्शन, फिर एसिमिलेशन और फिर उसके बाद लास्ट में आप लोगों को एक्सक्रीशन पढ़ना है। ध्यान रखिएगा। तो चलिए थोड़ा सा कुछ वॉइस में, इसमें कोई कमेंट नहीं आ रहा है शायद, आ, शायद कुछ बच्चों के बारे में कुछ जानकारी हमें मिले, तो अगर इसमें कुछ कमेंट आ जाए, क्योंकि मुझे शायद प्रोसेस का मालूम नहीं है। वॉइस का प्रॉब्लम है, ठीक, देखते हैं वॉइस का अगर प्रॉब्लम है तो उसको ठीक कर देते हैं थोड़ा सा। बस वेट करिए बेटा दो सेकेंड, बस अभी एवरीथिंग is okay, सभी सब ठीक कर लेते हैं जल्दी से। चलिए, तो देखिए आवाज़ वगैरह सही हो गई, सही है? साउंड प्रॉब्लम तो नहीं आ रही है? ये बच्चों का कमेंट नहीं दिख रहा है इसमें। मुझे मोबाइल दीजिए तो मैं देख लूँ, पूछ लूँगा ना तो समझ में आ जाएगा कि हाँ कमेंट का कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। करो देखो, क्योंकि यहाँ पे ऑन तो है, सब कुछ ठीक चल रहा है। थोड़ा सा कुछ
तो देखिए आवाज वगैरह सही।
हमको दीजिए जरा कमेंट का, देखिए जरा बच्चे हैं तो थोड़ा सा समझ में आ जाएगा, क्योंकि थोड़ा सा साउंड प्रॉब्लम आ रही थी। देखता हूँ, ओके ओके। अभी आप लोग बच्चों ये बताइए, थोड़ा सा कुछ डिस्टरबेंस हो गया था, लेकिन अभी मुझे लगता है कि साउंड का कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप लोग प्लीज देखिए, प्लीज आप लोग बच्चों कमेंट करके बताइए कि हमारी आवाज़ आप लोगों को क्लियरली आ रही है, नहीं आ रही है, प्रॉब्लम क्या आ रही है। अगर आप मुझे बताएंगे तो फिर इसके बाद हम आप लोगों को पढ़ाना शुरू कर देंगे।
चलिए कोई बात नहीं, मुझे लगता है आप लोगों को मेरी साउंड समझ में आ रही होगी। तो चलिए स्टार्ट कर देते हैं बेटा। देखिए सबसे पहली चीज आप लोग ध्यान रखिएगा, आपको जो समझना है हम उसे कहते हैं क्या, इंजेशन। इंजेशन का मतलब क्या होता है? यानी आपने फूड उठाया और अपने हाथों से उसको अपने मुंह में रखा, इसी प्रोसेस को हम लोग कहते हैं इंजेशन। ध्यान रखिएगा, इसे हम लोग केवल और केवल अंतर्ग्रहण के नाम से जानते हैं। अगला चलते हैं। जब आप अपने शरीर के अंदर कुछ ले जाते हैं तो उसी प्रोसेस को हम कहते हैं क्या, डाइजेशन। और यह डाइजेशन इतना आसान नहीं है, बीच बीच में बहुत सारे प्रोग्राम्स होते हैं, वो मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा। आगे चलते हैं। जब आपका खाना डाइजेस्ट हो जाता है तो आपका ब्लड उसको एब्जॉर्ब कर लेता है और पूरी बॉडी में घुमाता है। ध्यान रखिएगा, यानी पहले आपको खाना होगा, फिर आपको पचाना होगा, फिर आपको अवशोषित करना होगा, यानी आपको एब्जॉर्ब करना होगा, और फिर उसके बाद कुछ अच्छी चीजें और खराब चीजों को सेपरेट करना होगा। उसी प्रोसेस को एसिमिलेशन कहते हैं। और लास्ट में आपको जो वेस्ट प्रोडक्ट है उसको आपको शरीर से बाहर निकाल देना होता है। तो मेरे कहने का मतलब सिंपल है, आप समझ रहे होंगे। आप लोगों से एक रिक्वेस्ट रहेगी, आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें, ताकि आप लोगों को समझ में आए कि इस वीडियो का इंपॉर्टेंस क्या है। और जानिए, अगर आप अपनी नौकरी के प्रति आश्वस्त हैं और भविष्य में आपको किसी भी सरकारी नौकरी को प्राप्त करना है तो ध्यान रखिएगा, आपको बायोलॉजी से बिल्कुल भी जुड़ के रहना पड़ेगा, वरना आपको फ्यूचर में प्रॉब्लम आएगी। तो इसीलिए अच्छा, अब आप लोगों को साउंड ठीक हो गई होगी। हाँ, तो याद रखिएगा, खाने को खाइए, फिर पचाइए और फिर एब्जॉर्ब करिए, और फिर इसके बाद वेस्ट मटेरियल को शरीर से बाहर निकालने के प्रोसेस में अपनाइए। तो आपको मालूम हो गया कि हम अपने खाने को कैसे कैसे लेते हैं, कैसे डाइजेस्ट करते हैं, कैसे एब्जॉर्ब करते हैं, कैसे सेपरेट करते हैं और कैसे शरीर से बाहर निकालते हैं। तो पहले एक्सक्रीशन नहीं लिखना है, पहले आपको इंजेशन लिखना है, फिर उसके बाद डाइजेशन, फिर एब्जॉर्प्शन, फिर एसिमिलेशन और लास्ट में आपको एक्सक्रीशन ही करना होता है, याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं आप लोग।
देखिए, सबसे पहली चीज, चलिए बच्चों आप बताइए आप क्या क्या खाते हैं, यानी खाने में आप क्या क्या लेते हैं, बोलिए खाने में आप क्या क्या लेते हैं बताइए आप हमें। यानी आप कहेंगे सर हम रोटी खाते हैं, हम चावल खाते हैं, हम दाल खाते हैं, हम सब्जियां खाते हैं। तो चलिए मैं आपके सामने कुछ बातों को डिस्कस करता हूं, ध्यान से सुनिएगा। यह है कार्बोहाइड्रेट, याद रखिएगा ये क्या है, ये है कार्बोहाइड्रेट। आप जब रोटियां खाते हैं, यानी जिसे आप रोटी या ब्रेड कहते हैं, तो रोटी खाते हैं तो आप क्या खाते हैं? कार्बोहाइड्रेट। जब आप चावल खाते हैं तो क्या खाते हैं? कार्बोहाइड्रेट। और सुनिए, जब आप कभी भी फैट खाते हैं तो इसका मतलब आप ऑयल या घी ले रहे हैं, जो आप सब्जी बनाते समय या दाल में डालकर या रोटियों में लगा करके आप उस फैट को खाते हैं। अगर आप दाल खा रहे हैं तो आप प्रोटीन ले रहे हैं, अगर आप सब्जियां खा रहे हैं तो आप विटामिन ले रहे हैं, और बहुत सारी चीजें होती हैं जो मिनरल्स को देती हैं। और हाँ, आप लोग जितने भी स्टूडेंट हैं वो ज्यादातर ये जानते होंगे कि फाइबर क्यों खाया जाता है। गेहूं को पहले चाल कर खाया जाता था, यानी जब आटा होता था तो उसको चाला जाता था, चालने के बाद रोटी बनाई जाती थी। लेकिन आज भी उस गेहूं में अब उसे चाला नहीं जाता, क्योंकि आप जरा कल्पना करिए, अगर मैं आपको एक मोमोज खिला दूं और मान लीजिए एक दिन मैं आपको मक्के की रोटी खिला दूं, तो बताइए किस चीज में आपका गुड मॉर्निंग बहुत अच्छा होगा। गुड मॉर्निंग का मतलब आप समझ रहे होंगे मैं क्या कह रहा हूं, बताइए, कमेंट करके बताइए। अगर मैं आपको एक मोमोज खिला दूं एक दस रुपए का, और अगर मैं आपको मक्के की रोटी खिला दूं, तो बताइए आपका गुड मॉर्निंग किस में अच्छा होगा। तो डेफिनेटली आप जानते हैं मक्के की रोटी रफ होती है और मोमोज जो होता है वो क्या होता है, स्मूथ होता है, चिकना होता है। इसीलिए आपकी आंतें भी क्या हैं, स्मूथ हैं, और मोमोज भी क्या है, स्मूथ। तो फिजिक्स का आप एक चीज जानते होंगे जिसे कहा जाता है क्या, जिसे कहा जाता है फ्रिक्शन। तो जहां पर फ्रिक्शन या घर्षण नहीं होगा वहां पर आप ध्यान रखिएगा, वहां पर आपको दिक्कत होगी। इसीलिए मक्के की रोटी में आपका डाइजेशन बढ़िया होगा, लेकिन मोमोज कम से कम बहत्तर घंटे आपके पेट में या आंतों में पड़ा रहता है। इसीलिए आपको मक्के की रोटी या गेहूं की रोटी पर ही ध्यान देना चाहिए, यानी मोटे अनाज ही आपको ज्यादातर खाने की आवश्यकता होती है, ध्यान रखिएगा। तो सुनिए, कार्बोहाइड्रेट खाइए। हमारे एनर्जी का मेन कंपोनेंट क्या है? तो हमारी ऊर्जा का मेन कंपोनेंट है क्या? कार्बोहाइड्रेट। और सुनिए, हम किसी भी चीज को यानी कार्बोहाइड्रेट को तब तक डाइजेस्ट करेंगे, कार्बोहाइड्रेट को हम तब तक डाइजेस्ट करेंगे जब तक हम इसको किसमें ना कन्वर्ट कर दें, जब तक हम इसे ग्लूकोज में ना कन्वर्ट कर दें। यानी कुल मिलाकर के हम अपने खाने को तब तक पचाएंगे, तब तक पचाएंगे जब तक ये कार्बोहाइड्रेट किसमें ना बदल जाए, तो हम उसे कहते हैं ग्लूकोज। यानी हम रोटी को इतना चबाएंगे, इतना पचाएंगे, इतना डाइजेस्ट करेंगे कि अंत में रोटी ग्लूकोज में कन्वर्ट हो जाए और हमें एनर्जी दे करके चले जाए। तो बताइए, खाने को पचाना है तो कार्बोहाइड्रेट को ग्लूकोज में कन्वर्ट करना ही होगा, ध्यान रखिएगा। ओके, सोयाबीन में प्रोटीन, यस। देखिए, हम इस फैट को तब तक पचाएंगे जब तक ये फैट किसमें नहीं बदल जाता, तो याद रखिएगा उसका नाम है फैटी एसिड। यानी अगर आप तेल या घी खाते हैं तो तेल या घी में आपको उतना खाना है कि जब तक आप पचाते पचाते डाइजेस्ट करते करते उसे फैटी एसिड में ना कन्वर्ट कर दें। तो बेटा डाइजेशन का पर्पस क्या है? कार्बोहाइड्रेट को ग्लूकोज में बदलना, फैट को फैटी एसिड में बदलना, और हां प्रोटीन को किस में बदला जाएगा, तो हम इसे कहते हैं अमीनो एसिड। याद रखिएगा, डाइजेशन के बाद प्रोटीन क्या करता है? डाइजेशन के बाद प्रोटीन अमीनो एसिड में कन्वर्ट हो जाता है। चलिए देखिए, तो कार्बोहाइड्रेट ग्लूकोज में कन्वर्ट हुआ, फैट फैटी एसिड में, प्रोटीन अमीनो एसिड्स में। और हां, हमारी बॉडी में डाइजेशन, हमारी बॉडी में डाइजेशन केवल और केवल कार्बोहाइड्रेट, फैट एंड प्रोटीन का होता है। कभी भी हमारी बॉडी में प्रोटीन डाइजेस्ट, विटामिन डाइजेस्ट नहीं होता, मिनरल डाइजेस्ट नहीं होता, फाइबर डाइजेस्ट नहीं होता। यानी आप इस संसार में जितना भी खाना खाते हैं, सारे खाने इन्हीं छह चीजों से मिलकर के बने होते हैं। या तो उनमें कार्बोहाइड्रेट होगा, फैट होगा, प्रोटीन होगा, विटामिन्स, मिनरल्स, फाइबर्स, एवरीथिंग। तो इसीलिए आपको अगर अपनी लाइफ को अच्छे से मेंटेन करके चलाना है, बीमार नहीं पड़ना है तो समझ जाइए आपको इन तीनों को और इन तीनों को खाने से ही आपकी बीमारी कमजोर होगी और आप एक स्वस्थ प्राणी के रूप में आगे की ओर आएंगे। एनर्जी कार्बोहाइड्रेट, आपको जो एनर्जी मिलती है आप याद रखिएगा, आप मिनरल में क्या लेते हैं, जैसे मान लीजिए आप अगर पालक खाते हैं तो पालक में आपको क्या मिलेगा? आयरन। दूध पीते हैं तो क्या मिलेगा? कैल्शियम। इसी तरीके से बहुत सारे मिनरल्स होते हैं, जिंक की जरूरत होती है हमें, कॉपर की जरूरत होती है, बहुत सारे चीजों की हमें जरूरत होती है, ध्यान रखिएगा। और जानते हैं तो बेटा याद रखना, हमारे एनर्जी का मेन कंपोनेंट क्या है? कार्बोहाइड्रेट। और दूसरा मेन कंपोनेंट क्या है? फैट। दूसरा मेन कंपोनेंट क्या है? फैट। और तीसरा मेन कंपोनेंट क्या है? प्रोटीन। और ध्यान रखिएगा, हमारी बॉडी में हमारी बॉडी में कार्बोहाइड्रेट जब खत्म होगा तो फैट जलेगा, और जब फैट जलेगा तो फैट जलने के बाद जब फैट खत्म हो जाता है तो प्रोटीन जलता है। और हमारे शरीर के निर्माण में यानी इस बॉडी के बिल्डिंग करने में कौन मदद करता है? तो हम उसे कहते हैं प्रोटीन। अगर प्रोटीन शरीर में नहीं होगा तो हमारे शरीर का बिल्डिंग यानी निर्माण नहीं होगा, और अगर प्रोटीन शरीर से खत्म होता है तो आपका शरीर सूखने लगता है। इसीलिए ध्यान रखिएगा, हमारे एनर्जी का मेन कंपोनेंट क्या है तो हम उसे कहते हैं क्या? कार्बोहाइड्रेट। और कार्बोहाइड्रेट में भी सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है तो हम इसे कहते हैं ग्लूकोज। ध्यान रखिएगा, फाइबर जरूर खाइए वरना आपका गुड मॉर्निंग खराब हो जाएगा, क्योंकि गुड मॉर्निंग का मतलब होता है खाना अच्छा खाइएगा तो सुबह भी अच्छा गुजरेगा, और अगर आपका गुड मॉर्निंग खराब हो गया तो समझ जाइएगा कि आपने रात में या सुबह तक में कुछ गड़बड़ खाया है। ठीक है, याद रखिएगा। गुड इवनिंग शिव कुमार जी हैं, good evening Sonu Kumar, Sonu Kumar amino acids बता रहे हैं। राकेश कुमार पोरवाल हैं, आलू में कार्बोहाइड्रेट होता है, यस आलू में भी होता है, शकरकंद यानी स्वीट पोटैटो में भी होता है, ब्रेड में भी होता है, राइस में भी होता है, बहुत सारी चीजों में कार्बोहाइड्रेट्स होता है। आप जरूर खाएं और उससे अपने एनर्जी लेने के प्रोसेस को स्टार्ट रखें। चलिए आगे बढ़ते हैं। अच्छा ये बताओ, यहां पर दो तीन बातें लिखी हैं, ध्यान से समझिएगा। आप लोगों को मालूम होना चाहिए, एक ग्राम कार्बोहाइड्रेट खाइए तो चार पॉइंट दो किलो कैलोरी एनर्जी मिलती है। अब ये बात आती है, एक ग्राम फैट खाइए तो नौ पॉइंट तीन किलो कैलोरी मिलती है एनर्जी। अब आपके दिमाग में एक सवाल उठेगा कि सर हम फैट ही खा लेते हैं, क्या जरूरत है हमें कार्बोहाइड्रेट खाने की? तो मैं आपको बताना चाहता हूं, कार्बोहाइड्रेट बहुत आसानी से हमारे शरीर में बर्न हो जाता है, जल जाता है और जलने के बाद वो हमें एनर्जी देता है। लेकिन फैट को बर्न होने में समय लगता है। याद रखिएगा, कैसे बताता हूं। कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन, कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन। आपको मालूम होना चाहिए कार्बोहाइड्रेट भी कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का बना होता है और फैट भी कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का बना होता है। लेकिन फैट में ऑक्सीजन की क्वांटिटी कम होती है, इसीलिए हमारी बॉडी में फैट को जलाना यानी लोहे के चने चबाने के बराबर होता है। ध्यान रखिएगा, एक ग्राम कार्बोहाइड्रेट खाइए और अपने शरीर में चार पॉइंट दो किलो कैलोरी एनर्जी लीजिए और एक ग्राम फैट खाइए और आप लीजिए नौ पॉइंट तीन किलो कैलोरी एनर्जी। मैं आपको यहां कुछ बात बताना चाहता हूं। आपके एग्जाम में क्वेश्चन आया, ये बताइए मैक्सिमम एनर्जी किसमें पाई जाती है, फैट में या कार्बोहाइड्रेट में? तो बताइए फैट में या कार्बोहाइड्रेट में? तो आपको मालूम होना चाहिए कि सबसे ज्यादा एनर्जी फैट में पाई जाती है, लेकिन हमारी बॉडी की रिक्वायरमेंट के लिए मैक्सिमम एनर्जी कौन देता है, तो वो है कार्बोहाइड्रेट। फिर से ध्यान रखिएगा, मैक्सिमम एनर्जी किस में होती है, तो वो है फैट। और आपको ध्यान रखना होगा एक ग्राम कार्बोहाइड्रेट में चार दशमलव दो, यानी कार्बोहाइड्रेट को आसानी से जलाया जा सकता है और फैट को आसानी से जलाया नहीं जा सकता। इसीलिए हमारी ऊर्जा का मुख्य स्रोत, मेन रिसोर्स ऑफ एनर्जी कौन है, तो वो है कार्बोहाइड्रेट। लेकिन maximum energy found in fat. तो ध्यान रखिए, मैंने बातों को यहां पर आपको क्लियर करने की कोशिश करती है कर दिया है। चलिए बताइए, आखिरकार आप लोगों को चीजें समझ में आ रही होंगी। तो अच्छा खाइए, अच्छा पचाइए, गुड मॉर्निंग अच्छी करिए और साथ साथ में आपको अच्छी खुशबू वाले खाने को खाइए और एकदम खराब वाली बदबू के साथ बाहर निकाल दीजिए उसको। चलिए आगे बढ़ते हैं बेटा। तो सुनिए, केवल और केवल इन्हीं तीनों का डाइजेशन होगा, लेकिन इन छहों का क्या हो जाएगा, ये जो छह हैं इनका एब्जॉर्प्शन होगा, यानी ये अवशोषण किसका होता है, तो इन छह का होगा, लेकिन केवल डाइजेशन तीन का होगा। कार्बोहाइड्रेट ग्लूकोज में कन्वर्ट होगा, फैट फैटी एसिड में और प्रोटीन किसमें, अमीनो एसिड्स में कन्वर्ट हो जाते हैं।
सर मनुष्य में कौन सा प्रोटीन होता है? बालक मनुष्य के शरीर में बाईस तरीके का प्रोटीन पाया जाता है और आप लोगों को मालूम होना चाहिए बाईस amino acids found in human body. लेकिन आप लोगों को यह भी मालूम होना चाहिए कि ग्यारह तरीके का प्रोटीन मनुष्य के शरीर में ही निर्माण हो जाता है और ग्यारह तरीके का प्रोटीन हम क्या करते हैं, हम उसे रिसोर्स आउटसोर्स करते हैं। दाल खा के, पालक की सब्जी खा करके, बहुत सारे फूड कंपोनेंट्स हैं उन्हें खा करके हम आपूर्ति करते हैं। तो हमारे शरीर में जो प्रोटीन पाई जाती है बहुत तरीके की है, एल्बुमिन, ग्लोबुलिन, बहुत सारी प्रोटीन्स हमारे पास पाई जाती है। आगे बढ़ते हैं, ठीक है। देखिए ये एक ओवरव्यू है, आप ध्यान रखिएगा। आप लोगों को मालूम होना चाहिए आपके सामने है ये माउथ है। माउथ से आपने खाना यहां से डाला, इस जगह से आपका खाना कहां आया, ईसोफेगस में। डाइजेशन आपका कहां से शुरू हुआ, सलाइवरी ग्लैंड से शुरू हो जाता है, यानी माउथ से शुरू हो जाता है। ग्रास नलिका में यहां पर कोई पाचन नहीं होता। फिर इसके बाद आपका खाना आमाशय में आता है। फिर लीवर कुछ मदद करता है, जिगर वाला, आप जानते हैं ना, इसको जिगर कहते हैं। लीवर को हम जिगर भी कहते हैं और लीवर को हम कलेजा भी कहते हैं। नहीं, हमारी मदर लोग क्या कहती है, आजा मेरे कलेजे के टुकड़े अभी तक कहाँ था। लेकिन आप सोचिए अगर अंग्रेज की मम्मी होगी तो क्या कहेगी, come here my liver piece, यही तो बोलेगी। कलेजे का टुकड़े का मतलब क्या हुआ, come here my liver piece. तो इसलिए ध्यान रखिएगा, लीवर बहुत मदद करता है हमारे डाइजेशन में, और अगर लीवर खराब हुआ तो समझ जाइए मौत नजदीक है, ट्रांसप्लांट के अलावा कोई ऑप्शन नहीं होता है। अच्छा जी, इंटरेस्टिंग है, चलिए आगे बढ़ते हैं। उसके बाद आपका खाना सीधा आएगा छोटी आंत में, छोटी आंत से बड़ी आंत में, और फिर उसके बाद सुबह आप जलेबी का निर्माण करेंगे या तो फिर आप इधर उधर कहीं पर भी हो करके चले आएंगे। तो इसीलिए आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अच्छा खाइए, अच्छा पचाइए, अच्छा निकालिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो अब आपको एक ओवरव्यू मिल गया है कि आपको खाना खाना है, खाने के बाद माउथ में जाना है, माउथ में उसको आप स्टार्ट करिए और माउथ से स्टार्ट होकर के कहां जाता है, सीधा रेक्टम में, अमाशय में, फिर उसके बाद डाइजेशन के बाद हम उसे बाहर निकाल देते हैं। हम आपको अलग अलग पढ़ाएंगे, माउथ अलग से पढ़ाएंगे, स्टोमक अलग से बताएंगे और फिर उसके बाद और भी तरीके से आपको समझाने की कोशिश करेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए ये है आपका छोटी आंत। पूरा का पूरा अगर आप एलिमेंट्री कैनाल की बात करते हैं तो एलिमेंट्री कैनाल कितनी लंबी होती है, तो एलिमेंट्री कैनाल लगभग मान के चलिएगा कि अगर आप बात करते हैं तो लगभग दस से पंद्रह मीटर होती है, यानी चालीस से पैंतालीस फीट होती है। लेकिन उसमें से भी सबसे लंबा पार्ट क्या होता है, ये जो आपके सामने बना हुआ ही है छोटी आंत, सबसे लंबा भाग। इसके तीन पार्ट हैं। जो अमाशय से जुड़ा होता है उसे कहते हैं हम लोग क्या, डिओडनम।
और फिर उसके बाद ये बीच वाला हिस्सा है, हम इसे कहते हैं जेजुनम, और जो लास्ट वाला हिस्सा इसको हम बोलते हैं क्या, इलियम के नाम से जानते हैं। बताते हैं आपको। तो small intestine is the longest part of digestive system. छोटी आंत किसी भी पाचन तंत्र का सबसे लंबा भाग होता है। तो कितना लंबा भाग होता है? तो छह दशमलव दो पांच, उसमें से भी साढ़े तीन मीटर इलियम का पार्ट होता है, ध्यान रखिएगा। अगला चलते हैं। ये सारी पीडीएफ आपको अवेलेबल कराने की कोशिश की जाएगी और ताकि आप लोगों को आसानी से चीजें समझ में आती जाएं। देखिए, छोटी आंत जो पेट से जुड़ा होता है उसे डिओडेनम कहते हैं, बीच वाले हिस्से को जेजुनम कहते हैं, और लास्ट वाला हिस्सा जो आपके बड़ी आंत से जुड़ा होता है उसे हम इलियम के नाम से जानते हैं। और सुनिए, डाइजेशन कहां से शुरू होता है? माउथ से शुरू होता है, छोटी आंत पर खत्म हो जाता है। बड़ी आंत में किसी भी तरीके का कोई भी डाइजेशन नहीं पाया जाता है, याद रखिएगा। यानी बड़ी आंत में किसी भी तरीके का डाइजेशन नहीं पाया जाता। कल हम चाहते हैं कि आप लोगों के साथ में यहां पर और भी स्टूडेंट्स और विद्यार्थी आएं ताकि हम उन्हें अच्छे से पढ़ाएं। इसीलिए ज्यादा से ज्यादा बच्चों तक इसको पहुंचाइए और इस वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए, और हाँ ध्यान रखिएगा जब ये क्लास खत्म हो जाएगी तो जरूर कमेंट करिएगा नीचे कि आपको ये क्लास कैसी लगी। आज थोड़ा पहली क्लास है, थोड़ा सा टाइमिंग में एडजस्टमेंट में थोड़ा दिक्कत हो रही होगी, मैं समझ सकता हूं, लेकिन मैं इसे बेहतर बनाने की कोशिश करूंगा और फ्यूचर में आपको एक अच्छा कंटेंट देने की कोशिश करूंगा ताकि आप किताबों को ना पढ़ें और केवल इस नोट्स को पढ़ करके अपने एग्जाम को क्वालिफाई करें। ध्यान रखिएगा, सरकारी नौकरी अगर पाना है तो साइंस को अपनाना है, ध्यान रखिएगा। आइए आगे बढ़ते हैं। सुबह सुबह क्या है? अच्छा ठीक है, ये बोलना थोड़ा उचित नहीं है, सांकेतिक भाषा में चीजों को समझने का प्रयास करते हैं तो ये ज्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि हम लोग यहाँ पर थोड़ा सा संभ्रांत तरीके से समझने का प्रयास करेंगे, यानी थोड़ा मैनर वाले लहजे में चीजों को समझने का प्रयास करते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि छोटी आंत में तीन पार्ट होते हैं, duodenum, jejunum and ileum. Duodenum वाला पार्ट स्टमक से जुड़ा होता है और आमाशय से खाना आता है और फिर छोटी आंत में, और फिर इसके बाद जो इलियम वाला पार्ट है वो बड़ी आंत में जाकर के खत्म हो जाता है। समझ में आ गई बात? Digestion starts from mouth and end in small intestine. पाचन क्रिया मुख से प्रारंभ होकर छोटी आंत पर समाप्त हो जाती है, ध्यान रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं।
अभिषेक कुमार सिंह कह रहे हैं super, amazing, wow, thank you, thank you बालक, thank you, बहुत बहुत धन्यवाद। इसमें कुछ अमेजिंग तो नहीं है, लेकिन फिर भी आपके शरीर के अंदर अगर छोटी आंत और बड़ी आंत है तो डेफिनेटली क्या है, अमेजिंग। समझ में आई बात? और अगर वो गुड मॉर्निंग आपका अच्छा कर रही हैं अभिषेक जी, तो इसका मतलब ये है अमेजिंग। और अगर आपको गुड मॉर्निंग के समय में मेहनत करनी पड़ रही है, संघर्ष करना पड़ रहा है, तो ये अमेजिंग नहीं है, ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। ये है बड़ी आंत। बड़ी आंत में किसी भी तरीके का कोई भी डाइजेशन नहीं होता। देखिए, digestion of food absent in large intestine, यानी बड़ी आंत में किसी भी तरीके का कोई भी डाइजेशन नहीं होता। धर्मेंद्र बघेल कह रहे हैं राम राम गुरुजी, राम राम बालक, क्या हाल चाल है, सब ठीक ठाक है? चलिए, water and mineral absorb in large intestine, बड़ी आंत में जल एवं खनिज का अवशोषण होता है। यानी बड़ी आंत में किसका अवशोषण होता है? तो जल एवं खनिज का अवशोषण होता है, ध्यान रखिएगा। यानी बड़ी आंत में किसी भी तरीके का कोई डाइजेशन नहीं होता। जो भी पानी और जो भी मिनरल हम खाते हैं उसको एब्जॉर्ब करके, अवशोषित करके पूरे शरीर में भेजने का काम कौन करता है? तो वो है बड़ी आंत, और ब्लड उसको लेकर के पूरी बॉडी में घुमा देता है, ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। बड़ी आंत के भी तीन पार्ट होते हैं, ध्यान से देखिएगा। कोलन, अब सुनिए, यहीं पर छोटी आंत आकर के जुड़ जाती है। और सुनिए, इसे कहते हैं एसेंडिंग कोलन, इसे कहते हैं ट्रांसवर्स कोलन, इसे कहते हैं क्या, डिसेंडिंग कोलन, और इस स्थान को कहते हैं सिग्मॉइड कोलन। तो बेटा याद रखना, अगर आपसे पूछा जाता है, पूछा जाता नहीं पूछा गया है, ये बताइए colon is a part of, colon किसका भाग है? तो कोलन भाग है किसका? बड़ी आंत का, लार्ज इंटेस्टाइन का। कोलन किसका पार्ट है? तो कोलन है बड़ी आंत का। कोलन कितना होता है? जहां से छोटी आंत जुड़ी होती है उसे कहते हैं हम लोग एसेंडिंग कोलन। फिर जो फ्लैट है, हॉरिजॉन्टल है, उसे हम बोलते हैं ट्रांसवर्स कोलन। फिर डाउनवर्ड है जिसे हम कहते हैं डिसेंडिंग कोलन, और थोड़ा सा जो मतलब क्वाइल्ड है, ये देखिए यहाँ पे क्वाइल्ड है, उसे हम बोलते हैं सिग्मॉइड कोलन। तो आपको इतना तो कंफर्म हो गया होगा कि हमारा खाना जब आता है तो पहले यहां आता है वेस्ट, यानी जिसको आप फेसिस बोलते हैं, जिसको आप और भी बहुत कुछ बोलते हैं। तो ये फिर इसके बाद ऊपर की ओर जाता है, फिर यहां से आता हुआ और अंत में सुबह गुड मॉर्निंग हो जाता है। तो हमारे कहने का मतलब बहुत सामान्य है, अच्छा खाइए, अच्छा पचाइए, अच्छा निकालिए, इसीलिए आप लोगों को समझने की जरूरत है। समझ में आ रहा होगा बात को, कोलन किसका पार्ट है। और हां, जहां पर छोटी आंत आके जुड़ती है उसे हम लोग कहते हैं क्या? सीकम। और एकदम लास्ट वाला जो हमारा आखिरी रास्ता होता है हम उसे कहते हैं क्या? रेक्टम या एनस, जिसे हम गुदा द्वार कहते हैं। भगवान न करे आप लोगों में से किसी को पाइल्स हो, जिसको बवासीर कहते हैं, वो बहुत कष्टकारी होता है और आदमी बैठता तो है लेकिन वह बैठ नहीं पाता है। दर्द इतना होता है कि महसूस करता है लेकिन बता नहीं पाता है। तो इसीलिए ध्यान रखिएगा, आप सिर्फ महसूस करिएगा, बता नहीं पाइएगा। इसीलिए अच्छा खाइए, अच्छा पचाइए और अच्छा निकालिए, इसीलिए ताकि आपको भविष्य में दिक्कत ना हो। समझ रहे होंगे आप लोग बात को, हम जो चीज़ों आपको समझाने की कोशिश कर रहे हैं। तो बड़ी आंत में किसी भी तरीके का कोई भी डाइजेशन नहीं होता है और बड़ी आंत में केवल और केवल होता है तो क्या? वाटर और मिनरल का एब्जॉर्प्शन होता है। ध्यान रखिएगा इस बात को। चलिए देखिए, colon is the longest part. Colon किसका पार्ट है लंबा? तो वो है आपका बड़ी आंत का पार्ट होता है। और सीकम क्या है? तो सीकम क्या है? छोटी आंत से जुड़ा होता है, मैंने अभी आपको जस्ट बताया। इसके अलावा रेक्टम क्या है? तो रेक्टम होता है बड़ी आंत का जो एनस वाला पार्ट है, जहां पर पाइल्स होने के चांस होते हैं, गुदा द्वार जिसको कहा जाता है, बवासीर जिसको इंग्लिश में सॉरी हिंदी में कहा जाता है। तो ध्यान रखिएगा। तो मुझे लगता है आपको पता हो गया होगा कि हम खाना क्यों खाते हैं। तो चलिए बताइए बालकों, अब हमारे पास शायद समय कम है, आज के लिए हम शायद इतना ही रख पाएंगे, लेकिन मेरी उम्मीद रहेगी आपसे कि आप लोग इस वीडियो को लाइक करेंगे और शेयर करेंगे और एस एस सी अड्डा को सब्सक्राइब भी करेंगे और अपने दोस्तों तक पहुंचाने का भी प्रयास करेंगे। और हाँ, ये था एक पहला पार्ट। कल हम आपको दांतों के बारे में समझाएंगे और जीभ के बारे में। अब आइए आपको एक, एक चीज बताते हुए क्लास का अंत करेंगे। हमारे शरीर में माउथ होता है, मुख, ध्यान रखिएगा, उस मुख में जीभ होती है। लड़कों के जीभ पर लड़कों के जीभ पर छह हजार स्वाद कलिकाएं होती हैं, सिक्स थाउजेंड टेस्ट बड। लेकिन लड़कियों के जीभ पर दस हजार स्वाद कलिकाएं होती हैं, टेन थाउजेंड टेस्ट बड। इसीलिए लड़कियां चटोरी होती हैं, ध्यान रखिएगा, यानी उनको खाना खाने में ज्यादा समय लगता है क्योंकि उस खाने को वो स्वाद लेकर के खाती हैं, ध्यान रखिएगा। बेटा हमारी क्लास कल फिर चार बजे होगी, यानी चार बजे आप हमसे मिलिए ध्यान से, और परसों भी हमारी क्लास चार बजे होगी, चार बजे ही हम आपसे मिलेंगे। तो आज हमने आपको एक ओवरव्यू दिया है, यानी आपको क्या खाना होगा, carbohydrate, fat, protein, minerals, vitamins, बहुत सारी चीजें आपको खानी है, फिर उसके बाद कार्बोहाइड्रेट को ग्लूकोज में बदलना है, फिर उसके बाद प्रोटीन को अमीनो एसिड्स में बदलना है। माउथ से डाइजेशन स्टार्ट हो जाता है और फिर उसके बाद अंत कहाँ होता है, तो आपको पता है अंत कहाँ होता है, तो मालूम होगा आपको कहाँ होता है, लार्ज इंटेस्टाइन में नहीं, छोटी आंत यानी स्मॉल इंटेस्टाइन में। बड़ी आंत में केवल और केवल चीजें जा करके वेस्ट हो जाती हैं और बाहर की ओर निकाल।
और वाटर और मिनरल का एब्जॉर्प्शन कहाँ होगा तो आप जानते हैं बड़ी आंत में। और फूड कहाँ एब्जॉर्ब होगा, जो छोटे छोटे टुकड़ों में होता है, वो होता है स्मॉल इंटेस्टाइन में। ठीक है सर, थंबनेल पर S S C C G L C P O लिखवा दो। ओके सर, गर्मी बहुत है। तो बालक अगर गर्मी है, एक बात बताओ, ज्यादातर विद्यार्थी या स्टूडेंट ये कहते हैं गर्मी बहुत है, तो गर्मी में सर्दी कहाँ से है? और जब सर्दी होती है तो लोग कहते हैं सर्दी बहुत है, तो सर्दी में गर्मी कैसे आएगी? अगर आपको गर्मी में सर्दी का एहसास करना है तो आप ए सी लगवाइए, और अगर आपको सर्दी में गर्मी का एहसास करना है तो आप हीटर लगाइए। दो ही ऑप्शन है। हर मौसम में अपना अपना स्वभाव होता है। ठंडी के मौसम में ठंड लगेगी, गर्मी के मौसम में गर्मी लगेगी। तो बालक बहुत गर्मी हो या देखिए एक स्वभाव होता है लोगों का। चलिए, तो मुझे लगता है आज के लिए सर वॉइस फिर खराब है। अच्छा चलो ठीक है, कोई बात नहीं, आज के लिए इतना ही रखते हैं। कल फिर मिलेंगे शाम को चार बजे। देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें।